हाय गाइस, मेरा नाम है राफिद Andaleeb और आप लोगों का स्वागत है हमारे इस Technical Andaleeb चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि HTML kya hota hai, HTML की क्या ज़रूरत है और HTML सीखने से हमें क्या प्रॉफिट होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको बता दें कि कोई भी वेबसाइट जो बनता है, चाहे वो बिज़नेस के लिए वेबसाइट बनता हो, ई कॉमर्स के लिए वेबसाइट बनता हो, एजुकेशन वेबसाइट बनता हो, पोर्टफोलियो के लिए वेबसाइट बनता हो, कुकिंग वेबसाइट बनता हो, या फिर अपनी खुद की पर्सनल वेबसाइट हम बनाते हैं, तो इन सारी वेबसाइट को बनाने के लिए कुछ लैंग्वेज की ज़रूरत होती है। उसमें H T M L, C S S, JavaScript का इस्तेमाल किया जाता है। HTML की मदद से हम किसी भी वेबसाइट का स्ट्रक्चर को क्रिएट करते हैं, सी एस एस की मदद से हम अपनी वेबसाइट के डिज़ाइन को क्रिएट करते हैं, और तीसरा जब हम इस्तेमाल करते हैं जावास्क्रिप्ट को, तो जावास्क्रिप्ट का हम इस्तेमाल अपनी वेबसाइट के बिहेवियर के लिए करते हैं कि हमारा वेबसाइट जो है किस तरह से बिहेव करेगा। तो इस वीडियो में बात करेंगे HTML kya hota hai, HTML की पूरी जानकारी लेंगे। तो चलिए बिना देर किए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। HTML का पूरा नाम हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है। यह कंप्यूटर की एक ऐसी लैंग्वेज होती है जिसका इस्तेमाल वेबसाइट के स्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए किया जाता है। HTML को सीखना काफ़ी आसान होता है। किसी भी programming language like C, C plus plus, Java के मुकाबले HTML को सीखना काफ़ी आसान है और हम इसे कम से कम समय में सीख सकते हैं। HTML का इन्वेंशन टिम बर्नर्स-ली ने 1980 में जिनेवा में डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्शियम में किया था। HTML का जो करंट वर्जन है HTML5 है और HTML के फाइल को जब हम सेव करते हैं तो डॉट HTML एक्सटेंशन के ज़रिया हम फाइल को सेव करते हैं। अब हम जानते हैं HTML को सीखने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी। हमें HTML सीखने के लिए किसी भी तरह की प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड होने की ज़रूरत नहीं है। हमें दो चीज़ों की ज़रूरत होगी HTML सीखने के लिए। पहला, टेक्स्ट एडिटर लाइक नोटपैड, जिसमें हम HTML के कोड को लिखेंगे। दूसरा, कोई भी web browser like Mozilla Firefox, Google Chrome, Internet Explorer, जिसकी मदद से हम अपने लिखे गए कोड को रन करवा सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को Subscribe करें।